Hello friends, I am Pratibha and again welcome to teaching channel. आज का जो हमारा वीडियो है वो teaching phases के ऊपर होने वाला है, यानी कि शिक्षण की अवस्थाएँ कौन-कौन सी हैं। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। बात करेंगे शिक्षण की अवस्था। तो शिक्षण की प्रक्रिया में क्रियाओं के माध्यम से ही विद्यार्थियों को सीखने में बहुत अधिक सहायता मिलती है। ठीक है, जो भी क्रियाएँ जो है शिक्षण कार्य के दौरान किए जाते हैं, चाहे वो शिक्षक द्वारा हो या फिर विद्यार्थियों द्वारा हो, तो उससे क्या होता है, बेसिकली शिक्षण का जो कार्य है उसमें काफी मदद मिलती है छात्रों को। तो यहाँ पे शिक्षण के विभिन्न चरणों में यह क्रियाएँ अलग-अलग होती हैं। कौन-कौन से वो चरण हैं उनकी यहाँ पर हम बात करेंगे। ठीक है, मतलब बेसिकली ऐसी क्रियाएँ जो आप शिक्षण कार्य के दौरान करते हैं, ठीक है, वो होती है हमारी शिक्षण की अवस्थाएँ। ठीक है, यानी कि फेजेस। ठीक है, कौन-कौन से हों, तो फर्स्ट है इसमें शिक्षण का पूर्व क्रिया चरण। ठीक है, यानी कि प्री एक्टिव फेज जो होता है teaching के अंदर। सेकंड है शिक्षण का अंतःक्रिया चरण यानी इंटरैक्टिव फेज जो होता है। और जो थर्ड है वह है उत्तर क्रिया चरण यानी कि पोस्ट एक्टिव फेसेस जो teaching के होते हैं वो। ठीक है, तो इनके ऊपर भी बात करेंगे। नेक्स्ट है हमारा, इसमें जो हमारा फर्स्ट है वो है शिक्षण का पूर्व क्रिया चरण यानी कि जो प्री एक्टिव फेज होता है teaching के लिए वो क्या होता है, यानी कि जब भी शिक्षण के शिक्षण का जब कार्य चल रहा है, मान लीजिए कोई क्लास चल रही है, तो क्लास को स्टार्ट होने से पहले जो शिक्षक क्या करता है, विचार करता है या फिर शिक्षक जो है निर्धारण करता है कि किस तरीके से उसे कक्षा में प्रवेश करना है और क्या चीज़ उसे पढ़ानी है अपनी क्लास में। ठीक है, किस तरीके से उसे पढ़ाना है, वो सारी चीजें, वो सभी क्रियाएँ क्या होती हैं, पूर्व क्रिया चरण कहलाती हैं, यानी कि प्री एक्टिव फेज कहलाती हैं। इसमें क्या है कि शिक्षण का, शिक्षण के जो भी उद्देश्य है उनका निर्धारण करना या फिर पाठ्य वस्तु का यहाँ पर पाठ्य वस्तु का निर्धारण करना, तो ये सारी चीजें एटसेट्रा भी हैं इसमें। ठीक है, आदि और भी सारी चीजें हो सकती हैं। जिन भी चीजों का निर्धारण जो है शिक्षक कक्षा में प्रवेश करने से पहले करता है, वो जो सारी क्रियाएँ जो होती हैं वो हमारी प्री एक्टिव फेज कहलाती हैं। सेकंड है हमारा शिक्षण का अंतःक्रिया चरण यानी कि इंटरैक्टिव फेज जिसे कहते हैं। ठीक है, तो यानी कि शिक्षण के, के अंतःक्रिया चरण में भी सभी क्रियाएँ आती हैं जो शिक्षक कक्षा में प्रवेश करने के समय से, ठीक है, मतलब जब शिक्षक ने कक्षा में प्रवेश कर लिया है अब उस समय से पाठ्य वस्तु को जब तक वो प्रस्तुत कर रहा है उस समय तक वो जो भी क्रियाएँ इस्तेमाल करता है शिक्षण कार्य के लिए, ठीक है, पढ़ाने के लिए बच्चों को, तो क्लास में एंट्री लेने से पहले जो भी क्रियाएं हैं, जो भी जिन भी चीज़ों का निर्धारण करा जाता है वो प्री एक्टिव के अंदर आते हैं। उसके बाद इंटरैक्टिव के अंदर आते हैं कि कक्षा में प्रवेश कर लिया है शिक्षक ने, अब उसके बाद पाठ्य वस्तु को जब तक पढ़ा रहा है, जिस भी सब्जेक्ट को पढ़ा रहा है, उसके बीच का जो टाइम है उसमें वो जो भी क्रियाएं इस्तेमाल करते हैं वो कहलाती हैं उनकी, वो कहलाती हैं इंटरैक्टिव फेज, ठीक है। नेक्स्ट है, थर्ड है शिक्षण का उत्तर क्रिया चरण यानी कि पोस्ट एक्टिव फेज, ठीक है। मतलब शिक्षण के उत्तर क्रिया चरण में वे सभी क्रियाएं आती हैं जो शिक्षक शिक्षण कार्य के समाप्त हो जाने के बाद विद्यार्थियों के व्यवहार का मापन करने के लिए करता है, ठीक है। मान लीजिए जो है जितना एक कक्षा में प्रस्तुत करना था एक एक दिन का शिक्षण कार्य वो पूरा हो चुका है। उसके बाद जब शिक्षक जो है मूल्यांकन करता है बच्चों का कि क्या उनको समझ में आया या फिर क्या उनके व्यवहार में परिवर्तन आया है, तो वो जो मूल्यांकन होता है वो जो है हमारा पोस्ट एक्टिव फेज के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आज देखा तीन जो है फेजेस को, प्री एक्टिव, इंटरैक्टिव और post active phase of teaching. तो I hope guys कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जस्ट सब्सक्राइब करते रहें।